Welcome back to clean news UP. चलिए देखते हैं uttar pradesh की 25 फटाफट बड़ी खबरों को। इससे पहले आप न्यूज को कहां से देख रहे हैं हमें कमेंट में बताना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही हमारे Facebook Page को भी फॉलो करें। Facebook Page का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। बड़ी राहत, प्रधानमंत्री आवास योजना के आवंटियों को देना होगा 1% GST. प्रधानमंत्री आवास योजना के आवंटियों को अब 1% GST देना होगा। लखनऊ विकास प्राधिकरण ने लोगों को बड़ी रियायत दी। पहले इन मकानों पर भी 12% GST लेने की व्यवस्था थी, क्योंकि ये मकान 2019 से पहले बनना शुरू हो गए थे। नई परियोजनाओं पर 5% GST का प्रावधान है। प्रधानमंत्री आवास योजना के मकानों पर GST को लेकर काफी दिनों से असमंजस की स्थिति बनी हुई थी, क्योंकि इन मकानों का निर्माण वर्ष 2019 से पहले शुरू हो गया था। उस समय GST 12% थी। 2019 के बाद के मकानों पर सरकार ने GST 5% घटाकर कर दी थी। CM Yogi Adityanath की घोषणा, uttar pradesh में प्राकृतिक खेती करने वालों को सब्सिडी मिलेगी। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा कि uttar pradesh में अब प्राकृतिक खेती के अनाज की ब्रांडिंग होगी। अब तो हम बुंदेलखंड में प्राकृतिक खेती को बढ़ावा देने का प्रयास करेंगे। वैसे भी प्रदेश सरकार इसको बढ़ावा देने के लिए अपने स्तर से प्रयास कर रही है। इसके साथ ही मंडी में खाद्यान्न के लिए भी अलग से व्यवस्था बनाकर किसान भाइयों को इसका उचित मूल्य दिलाने का कार्य प्रारंभ किया जा चुका है। प्राकृतिक खेती पर आयोजित इस कार्यशाला में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा कि हमने बड़ी संख्या में कृषकों को प्राकृतिक खेती से जोड़ने और उन्हें प्रोत्साहित करने के लिए सूबे के 1038 गांव में ट्रेनिंग कैंप लगाए हैं। यूपी की 31 लाख महिलाओं का सहारा बनी निराश्रित पेंशन योजना। राज्य महिला आयोग के अध्यक्ष विमला बाथम ने कहा कि प्रदेश में 11.57 लाख कन्याओं को मुख्यमंत्री कन्या सुमंगला योजना के तहत लाभ दिया जा रहा है। इसी के साथ पति की मृत्यु के बाद निराश्रित लगभग 31 लाख महिलाओं को पेंशन योजना के तहत 1000 रुपये प्रति माह की दर से 4 तिमाही में भुगतान किया जा रहा है। सोमवार को मिशन शक्ति 4.0 के सफल संचालन के लिए centre for advocacy and research संस्था के सहयोग से होटल फॉर्च्यून में आयोजित जागरूकता मीडिया कार्यशाला हुई। गायों के लिए शुरू होगी एम्बुलेंस सेवा। कैबिनेट मंत्री धर्मपाल सिंह ने दावा किया कि साल भर के अंदर ना तो खेतों में छुट्टा जानवर दिखेंगे और न सड़कों पर। जिले के दौरे पर आए कैबिनेट मंत्री ने पीडब्ल्यूडी के निरीक्षण भवन में गौवंशीय जानवरों को लेकर यह दावा किया और योगी सरकार की पूरी योजना बताई। बताया कि पहली बार गायों के लिए यूपी में एम्बुलेंस सेवा लागू की जा रही है। उन्नीस सौ बासठ डायल करने पर एक घंटे के अंदर पशु चिकित्सा विभाग की टीम गौवंश का इलाज करने पहुंच जाएगी। टीम में डॉक्टर समेत 3 लोग होंगे। पशुधन एवं दुग्ध विकास, राजनीतिक पेंशन, अल्पसंख्यक कल्याण, वक्फ और हज और नागरिक सुरक्षा मंत्री धर्मपाल सिंह ने कहा कि सरकार की पहली प्राथमिकता है कि गौवंशों को आश्रय मिले। कहा कि गौशालाओं को वृद्ध बनाया जाएगा। योगी सरकार 2.0 के पहले ही महीने खोला रोजगार और भर्तियों का पिटारा, जाने सीएम के बड़े फैसले और ऐलान। uttar pradesh में योगी आदित्यनाथ सरकार के दूसरे कार्यकाल का पहला महीना पूरा हो चुका है। हाल में संपन्न विधानसभा चुनाव में विपक्ष ने बीजेपी सरकार के खिलाफ रोजगार और सरकारी नौकरियों को बड़े मुद्दे के तौर पर पेश करने की कोशिश की थी। हालांकि सरकार अपने आंकड़ों के जरिए विपक्ष के आरोपों को खारिज करती रही और नतीजों ने उसके दावों पर जनता के विश्वास की मोहर लगा दी। इसके बावजूद योगी सरकार 2.0 रोजगार और नौकरियों के मुद्दे पर पहले दिन से फोकस रही है।
अब हाउस टैक्स वसूलने घर घर पहुंचेंगे किन्नर, नगर निगम में नौकरी देने की तैयारी। गोरखपुर में हाल में शुरू की गई इलेक्ट्रिक बस सेवा में किन्नरों के साक्षात्कार के बाद अब 10 किन्नरों को नगर निगम में तैनात करने की कवायद शुरू हो गई। कोई आश्चर्य नहीं कि जल्दी किन्नर आपके घर बकाया हाउस टैक्स वसूलने पहुंचे। नगर निगम के नवनिर्मित सदन हाल में नगर आयुक्त अविनाश सिंह की अध्यक्षता में हुई किन्नर कल्याण बोर्ड के सदस्यों और नगर निगम के अधिकारियों की बैठक में गुजरात मॉडल के तहत गोरखपुर में भी थर्ड जेंडर्स को मौका देने का निर्णय लिया गया। नगर निगम प्रशासन का कहना है कि सबको समान अधिकार देने की सरकार की मंशा को देखते हुए गोरखपुर नगर निगम ने थर्ड जेंडर को मौका देने का निर्णय लिया है। यूपी पुलिस छब्बीस हजार दो सौ दस कांस्टेबल भर्ती जून में हो सकती है। उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती बोर्ड एंड प्रमोशन बोर्ड छब्बीस हजार तीन सौ बयासी कांस्टेबल एंड फायरमैन पदों पर भर्ती के लिए नोटिफिकेशन जून में जारी हो सकता है। इन पदों में 26,210 पद कांस्टेबल के और एक सौ बहत्तर पद फायरमैन के हैं। अभी तक पुलिस भर्ती बोर्ड एंड प्रमोशन बोर्ड ने इन पदों पर भर्ती को लेकर कोई आधिकारिक घोषणा नहीं की। सूत्रों के मुताबिक कंपनी का नाम पर फैसला होने के बाद परीक्षा का शेड्यूल जून में जारी किया जा सकता है। यूपी पुलिस भर्ती बोर्ड लिखित परीक्षा अक्टूबर में और दिसंबर में कराने की योजना बना रहा है। आपको बता दें कि विभाग को दस हजार नौकरी के लिए सौ दिन का एजेंडा मिला है। यूपी की मंडियों में जैविक अनाज की होगी ब्रांडिंग, हर मंडल में बनेगी टेस्टिंग लैब। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा कि प्राकृतिक खेती के अंतर्गत जैविक पद्धति से रासायनिक खाद रहित जो खाद्यान्न उत्पादन हो रहा है, उसके लिए सभी 18 मंडलों में पहले चरण में टेस्टिंग लैब स्थापित की जा रही है। साथ ही प्राकृतिक खेती कर रहे किसानों को उपज का उचित दाम मिल सके, इसके लिए हर मंडी में अलग से व्यवस्था बनाकर व्यवस्थित मार्केटिंग के काम को आगे बढ़ाया जा रहा है। इसके अलावा बुंदेलखंड के सात जिलों में प्राकृतिक खेती को बढ़ावा देने के लिए राज्य सरकार अपने स्तर पर विशेष प्रयास कर रही है। सीएम योगी ने सोमवार को नीति आयोग द्वारा नई दिल्ली में आयोजित कार्यक्रम में वर्चुअल सहभागिता करते हुए ये जानकारी दी। यूपी पुलिस में एसआई एसआई के 243 पदों पर शुरू होगी नई भर्ती। उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड लखनऊ की ओर से एसआई वाई एसआई के 243 पदों पर नई भर्ती शुरू होने जा रही है। इसके लिए पुलिस भर्ती बोर्ड ने संबंधित एजेंसीज ने टेंडर मांगे हैं। यूपीपी बीपीपी की ओर से UPP BPP dot gov dot in पर जारी नोटिस के अनुसार इस भर्ती प्रक्रिया को पूरा करने के लिए ओपन टेंडर के कार्यदायी संस्थाओं को भर्ती बोर्ड में उपस्थित होकर अपनी निविदाएं जमा कराने के लिए 25 अप्रैल 2022 तक का समय दिया गया था, जिसे अब बढ़ाकर 6 मई 2022 कर दिया गया है। आपको बता दें कि यूपी पुलिस की इस नई भर्ती में पुलिस उपनिरीक्षक के छियासठ पदों, पुलिस सहायक उपनिरीक्षक के एक सौ तैंतालीस पदों और पुलिस सहायक उपनिरीक्षक के चौंतीस पदों को सीधी भर्ती दो हजार इक्कीस बाईस द्वारा भरे जाने के लिए ओपन टेंडर के माध्यम से कार्यदायी संस्थाओं को 6 मई 2022 तक सुबह 10 बजे से दोपहर 2 बजे तक आमंत्रित किया गया। यूपी में ओबीसी छात्रों को मुफ्त मिलेगी प्रतियोगिता परीक्षाओं की कोचिंग, योगी सरकार खोलेगी प्रशिक्षण अकादमी।
uttar Pradesh में yogi सरकार अन्य पिछड़े वर्ग के युवाओं को प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी करने के लिए निःशुल्क कोचिंग की सुविधा मुहैया कराने हेतु प्रशिक्षण अकादमी खोलेगी। इसके तहत सरकार अगले दो साल में डिजिटल प्रशिक्षण अकादमी शुरू कर देगी। मुख्यमंत्री कार्यालय की ओर से आज सोमवार को एक बयान में बताया गया कि प्रदेश सरकार ने कल्याणकारी योजनाओं के माध्यम से आर्थिक और सामाजिक रूप से निर्बल वर्ग के युवाओं को शैक्षिक और आर्थिक स्तर आगे बढ़ाने की कोशिशों के तहत ये पहल की है। किसान को कोर्ट के जरिए मिला कर्ज माफी योजना का लाभ। uttar Pradesh सरकार की ओर से कर्ज माफी योजना शुरू की गई, जिसमें प्रदेश के लाखों किसानों को कर्ज माफी का लाभ दिया गया। इसमें एक मामला ऐसा भी सामने आया जिसे लेकर हाईकोर्ट ने सख्त रुख अपनाया और किसान को कर्ज माफी का लाभ देने में विलंब पर अधिकारियों को फटकार लगाई। बता दें कि uttar Pradesh सरकार की ओर से छोटे और सीमांत किसानों के पुराने कर्ज माफ करने को लेकर 2017 में किसान ऋण मोचन योजना शुरू की गई थी, जिसमें उन किसानों के कर्ज माफ किए जाने थे जिनके पास दो एकड़ से कम कृषि भूमि हो। इस योजना के तहत एक किसान रामचंद्र यादव ने भी आवेदन किया था। इस किसान का आवेदन तीन साल तक लटका रहा। नोएडा में एक लाख वॉलंटियर सुधारेंगे शहर की यातायात व्यवस्था, लोगों को जाम से मिलेगी राहत। शहर में अवैध पार्किंग, अतिक्रमण व जाम से निपटने के लिए यातायात पुलिस की ओर से एक लाख ट्रैफिक वॉलंटियर तैयार किए जाएंगे। ये वॉलंटियर प्रमुख चौराहों पर लोगों को ट्रैफिक नियमों का पालन करना बताएंगे। डीसीपी ट्रैफिक गणेश प्रसाद साहा ने बताया कि आरडब्ल्यूए, एओए, ग्राम पंचायत के पदाधिकारी, सेवानिवृत्त सैनिक और आम नागरिक जो स्वेच्छा से शहर के यातायात प्रबंधन में मदद करना चाहते हैं, उन्हें जोड़ने का काम किया जा रहा है। इनको यातायात पुलिस की ओर से ट्रेनिंग दी जाती है। अब तक सैकड़ों लोगों को ट्रेनिंग दी जा चुकी है। प्रशिक्षण के बाद भीड़भाड़ वाले चौराहों पर इन्हें सप्ताह में एक दो दिन तैनात किया जाएगा। इन वॉलंटियर को ट्रैफिक पुलिस की जैकेट दी जाएगी। इसके साथ ट्रैफिक पुलिस भी रहेगी। सरकार का आदेश, अवैध लाउड स्पीकर हटाने को लेकर यूपी में चलेगा अभियान। देश के अलग अलग राज्यों में हो रहे लाउड स्पीकर विवाद के बाद uttar Pradesh सरकार ने भी सख्ती बरतने के निर्देश दिए। अपर मुख्य सचिव गृह अवनीश कुमार अवस्थी की ओर से दिशा निर्देश जारी कर कहा गया कि धार्मिक स्थलों पर लगे अवैध लाउड स्पीकर को हटवाया जाए और 30 अप्रैल तक इसकी रिपोर्ट मंडलायुक्त व पुलिस आयुक्त शासन को उपलब्ध कराएं। अवनीश अवस्थी की ओर से जारी आदेश में पुलिस अधिकारियों को निर्देश दिया गया कि विभिन्न क्षेत्रों के लिए तय मानक का अनुपालन कराया जाए और कार्रवाई से uttar Pradesh प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड को अवगत कराया जाए। यूपी कॉलेज छात्र संघ चुनाव के लिए नामांकन 27 अप्रैल को। यूपी कॉलेज में छात्र संघ चुनाव 6 मई को होगा। वहीं छात्र संघ के अध्यक्ष, उपाध्यक्ष, महामंत्री व पुस्तकालय मंत्री तथा 5 संकाय प्रतिनिधियों के लिए नामांकन 27 अप्रैल को सुबह 11 बजे से 3 बजे तक किया जा सकता है। जिला प्रशासन से हरी झंडी मिलने के बाद प्रधान चुनाव अधिकारी डॉक्टर बनारसी मिश्र ने सोमवार को चुनाव की अधिसूचना जारी कर दी। अधिसूचना जारी होते ही तत्काल प्रभाव से आचार संहिता लागू कर दी गई। उधर अधिसूचना जारी होते ही परिसर में चुनावी सरगर्मी बढ़ गई। मुख्यमंत्री ग्रामोद्योग रोजगार योजना में ऋण के लिए यहां करें आवेदन। मुख्यमंत्री ग्रामोद्योग रोजगार योजना के तहत ग्रामीण क्षेत्र के बेरोजगार युवक युवतियों को नए उद्योग स्थापित करने के लिए ऋण उपलब्ध कराया जाएगा। योजना के तहत अधिकतम 10 लाख तक का ऋण बैंकों के माध्यम से उपलब्ध कराया जाएगा। जिला ग्रामोद्योग अधिकारी एल के नाग ने बताया कि स्वयं का रोजगार स्थापित करने के लिए 18 से 50 वर्ष के बीच के कम से कम 8वीं पास इच्छुक अभ्यर्थी W W W dot U K V I B dot gov dot in पर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। विस्तृत जानकारी कैसरबाग कैंट रोड स्थित जिला ग्रामोद्योग कार्यालय से या मोबाइल नंबर नौ पाँच आठ शून्य पाँच शून्य तीन एक चार एक पर प्राप्त कर सकते हैं। Corona के दौरान काम करने वाले स्वास्थ्य कर्मियों को तोहफा मिलेगा। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा कि corona महामारी के दौरान अस्पतालों में कार्य करने वाले कार्मिकों की सेवा भावना प्रेरणास्पद है। ऐसे कार्मिकों के भविष्य की सुरक्षा के विभिन्न सेवाओं में वेटेज दिया जाना चाहिए। उन्होंने इस संबंध में प्रस्ताव तैयार करने का निर्देश दिया। अफसरों को निर्देश दिया कि विगत कुछ दिनों से कोविड के नए केस में बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। हालांकि स्वास्थ्य विशेषज्ञों के अनुसार इस बार वायरस कमजोर है, संक्रमण तीव्र नहीं। विशेषज्ञों के अनुसार संभव है कि आने वाले दिनों में नए पॉजिटिव केस में इजाफा देखने को मिले, किंतु वायरस का ये वेरिएंट सामान्य वायरल की तरह ही है। तैयार होगी किसानों की नई लिस्ट, ऐसे लोगों को नहीं मिलेंगे दो हजार रुपए। पीएम किसान सम्मान निधि योजना के बारह दशमलव पांच शून्य करोड़ लाभार्थी ग्यारहवीं किस्त का इंतजार कर रहे हैं। ग्यारहवीं किस्त कब आएगी, इसके बारे में सरकार की तरफ से कोई आधिकारिक जानकारी नहीं दी गई, लेकिन उम्मीद है कि ग्यारहवीं किस्त अप्रैल से जुलाई के बीच आ सकती है। इस बीच पीएम किसान सम्मान निधि से जुड़ी नई जानकारी सामने आ रही है। सरकार को खबर मिली कि कई अपात्र लोग भी किसान सम्मान निधि का फायदा उठा रहे हैं। ऐसे में योजना का लाभ लेने वाले सभी लोगों का सत्यापन कराया जाएगा। हजारों पेंशनर्स के लिए बड़ी अपडेट, तीस से पहले पूरा करें ये काम, रुक सकती है अप्रैल की पेंशन। uttar pradesh के पेंशनर्स के लिए बड़ी अपडेट है। अलीगढ़, फतेहपुर और जौनपुर जनपद के लाखों वृद्धा पेंशन धारक जल्द से जल्द अपने बैंक खाते को सेवा केंद्र पर जाकर आधार नंबर और मोबाइल नंबर से लिंक करवा लें, वरना आपकी अप्रैल मई की पेंशन की किस्त रुक सकती है। इसके लिए तीस अप्रैल का समय दिया गया है। यूपी शासन ने पेंशन का लाभ लेने के लिए ई केवाईसी और बैंक खाते को आधार कार्ड से लिंक कराने का निर्देश दिया। यूपी सरकार द्वारा बुजुर्गों को वृद्धा पेंशन योजना के माध्यम से एक हजार रुपये मासिक की दर से पेंशन प्रदान की जाती है। इसके लिए साठ वर्ष से अधिक उम्र होनी चाहिए। अलीगढ़ जनपद में कुल इकसठ दशमलव सात एक हजार पेंशनर हैं। बीस अप्रैल तक इक्कीस हजार उन्नीस लाभार्थियों की ही ई केवाईसी और बैंक से आधार लिंक हो सका है। अब घर बैठे बुजुर्गों को सरकार हर महीना पेंशन के तौर पर तीन हजार रुपए देगी। अगर आपको पीएम किसान सम्मान निधि की किश्तों को फायदा मिल रहा है तो फिर ये खबर आपके लिए बड़े काम की साबित होने जा रही है, लेकिन इसके लिए कुछ शर्तों का पालन करना जरूरी होगा। अब घर बैठे बुजुर्गों को सरकार हर महीना पेंशन के तौर पर तीन हजार रुपए देगी, जिसके लिए आपकी आयु साठ साल से ज्यादा होना जरूरी है। modi सरकार की इस योजना का लाभ उन सारे किसानों को मिल सकता है जो पीएम किसान सम्मान निधि का फायदा ले रहे हैं। वहीं पीएम किसान सम्मान निधि योजना से करीब बारह करोड़ से ज्यादा किसानों को किश्त मिल रही है। चार सप्ताह और चालीस फैसले, जाने योगी सरकार ने पहले महीने में आपके लिए क्या क्या किया। uttar pradesh की सत्ता को दोबारा संभालने वाले योगी आदित्यनाथ को सीएम बने एक महीना हो गया। लगातार पांच साल शासन के बाद सत्ता में वापसी का रिकॉर्ड बनाने वाले योगी आदित्यनाथ ने पच्चीस मार्च को शपथ ग्रहण के बाद से ताबड़तोड़ फैसले लिए।
एक तरफ फ्री राशन योजना को तीन महीने के लिए बढ़ा दिया गया तो दूसरी तरफ सौ से ज्यादा अपराधियों और माफियाओं के खिलाफ buldojar गरजे। सभी मंत्रियों को अपने अपने विभागों की सौ दिन की कार्य योजना तैयार करने को कहते हुए CM yogi ने संदेश दिया कि उन्हें टॉप गियर में काम करना होगा। फैसला नंबर वन, yogi सरकार दो दशमलव शून्य की पहली कैबिनेट का पहला बड़ा फैसला, मुफ्त राशन योजना को तीन महीने बढ़ाया, पंद्रह करोड़ लोगों को राशन आगे भी मिलता रहेगा। फैसला नंबर दो, yogi सरकार सभी तहसीलों में फायर टेंडर की सुविधा उपलब्धता कराने के लिए तेजी से कार्य कर रही है। फैसला नंबर तीन, दो वर्ष के अंदर दस लाख करोड़ रुपए के निवेश लक्ष्य के साथ फिर होगी ग्लोबल इन्वेस्टर समिट। सौ दिन में तीसरी ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी, औद्योगिक निवेश की बढ़ावा देने के लिए बड़ी छलांग लगाने की तैयारी में है यूपी सरकार। अपराधियों के साथ उनकी संपत्ति का भी ब्यौरा जुटा रही यूपी पुलिस। यूपी में संगठित अपराधों पर अंकुश लगाने को लेकर पुलिस ने पूरी तरह से कमर कस ली है। गोरखपुर पुलिस लाइंस में स्थित नवनिर्मित centralise sound audio video modern technology सभागार में एडीजी अखिल कुमार की अध्यक्षता में पुलिस अधिकारियों की एक बैठक हुई। बैठक में रमजान, ईद और परशुराम जयंती को सकुशल संपन्न कराने और कानून व्यवस्था के संबंध में तैयारियों की समीक्षा की गई। साथ ही माफिया गैंगस्टर चौदह एक की कार्रवाई व टॉप टेन अपराधियों पर प्रभावी कार्रवाई के संबंध में एडीजी ने मातहतों को आवश्यक दिशा निर्देश दिए। पचास सबसे बड़े माफिया, बारह सौ करोड़ की संपत्ति, CM yogi से यूपी पुलिस का बड़ा वादा। uttar pradesh में buldojar बाबा की सरकार अपराधियों के खिलाफ अपने अभियान को और तेज करने की तैयारी में है। अगले दो साल में प्रदेश के पचास सबसे बड़े माफिया पर पूरी तरह से नकेल कसने का प्लान तैयार किया गया। CM yogi की ओर से मांगे जाने पर यूपी पुलिस ने जो प्लान पेश किया उसके मुताबिक अगले दो साल में इन माफियाओं की बारह सौ करोड़ रुपए की संपत्ति जब्त की जाएगी। पीएम आवास के लिए इसी माह मिलेगी किश्तें, नहीं करना होगा इंतजार। प्रधानमंत्री शहरी आवास के लाभार्थियों को अब समय पर चरणवार किश्तें मिलेंगी। लाभार्थियों को अब किश्तों के लिए लंबा इंतजार नहीं करना पड़ेगा। इसके लिए निदेशालय डीपीआर में शामिल लाभार्थियों का पूरा पैसा एसएनए खाते में भेजेगा। फिर पीओ डूडा की एक क्लिक पर जिले के चाइल्ड अकाउंट से लाभार्थियों के खाते में आवास की किश्तें पहुंच जाएंगी। सरकार ने देश विरोधी गतिविधियां प्रसारित करने वाले सोलह यूट्यूब चैनल ब्लॉक। केंद्रीय सूचना प्रसारण मंत्रालय ने भारत की राष्ट्रीय सुरक्षा, विदेशी संबंधों और सार्वजनिक व्यवस्था से संबंधित दुष्प्रचार फैलाने के लिए सोलह यूट्यूब चैनल्स को ब्लॉक कर दिया। इनमें दस भारतीय और छह पाकिस्तानी आधारित न्यूज यूट्यूब चैनल शामिल हैं। सरकार ने बयान जारी करके कहा कि इन यूट्यूब चैनल्स के जरिए भारत में दहशत पैदा करने, सांप्रदायिक विद्वेष भड़काने और सार्वजनिक व्यवस्था को बिगाड़ने के लिए झूठी असत्यापित जानकारी फैला रही थी। चेकिंग के नाम पर बदसलूकी की तो होगा एक्शन, जाने बुलंदशहर के एसएसपी ने क्यों दिया ये आदेश। पुलिसकर्मियों ने किसी बेगुनाह या आम आदमी से बदसलूकी की तो उनके खिलाफ सख्त एक्शन होगा। बुलंदशहर के एसएसपी ने ये आदेश सिकंदराबाद कोतवाली क्षेत्र के पुलिस चेक पोस्ट पर एक साधु के साथ बदसलूकी की घटना सामने आने के बाद किया। इस मामले में बदसलूकी के आरोपी दारोगा को सस्पेंड कर दिया गया। तो ये थी आज की पच्चीस फटाफट बड़ी खबरें। अगर आपको न्यूज़ पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। धन्यवाद।